रादे रादे आप सभी साथियों को मेरा प्यार बड़ा नमस्कार आप सभी को देव सेनी एका दसी व्रत की हर्दिक सुख कामना है आज की पूस्ट में जानेगी देव सेनी एका दसी के ग्यारा सुख कार जो हमें जरूर करने चाहिए और ग्यारा ऐसे कार जो इस दिन कताई नहीं करने चाहिए साथी जानेंगे ग्यारा अंक का विशेश महात्व इस बार असाथ मास के सुखलपच की हरी सैनी एका दसी 17 जोलाई 2024 को मनाई जाएगी इसे देव सैनी एका दसी के नाम से भी जाना जाता है इस दिन भगवाद सिरी हरी विश्णू सेहन अवस्था में चले जाते है दूसरे सब्दों में इस दिन से देव प्रबोधनी एका दसी तक भगवाद विश्णू पतार लोग में निवास करते है इस दिन हम कुछ सामान से सुब कादर करके भगवाद विष्णों और माता लक्ष्मी के करपा पा सकते हैं साथ ही कुछ ऐसे कार हैं जो हमें बिल्कुर नहीं करने चाहिए उनको करने से भगवाद विष्णों के साथ साथ माता लक्ष्मी भी नाराज होती है तो आईए पहले जानते हैं ग्यारा अंक क्यों खास है इसका क्या महात्व है धर्विक सास्तों के माने तो ग्यारा का अंक बहुत ही खास माना गया है हिंदु धर्व में भी ग्यारा नंबर को सुभ माना जाता है हिंदु धर्व के अनुजाई ग्यारा लट्डू ग्यारा नादियन और ग्यारा रुपए मंदिर में चढ़ाना बहुत ही सुभ मानते हैं भारत में भगवान स्यू के ग्यारा रुद्रा उतार की भी माननता है ग् आंक जोतिस के अनसार ग्यारा नंबर को किसी भी कारिक के लिए पवित्रता नई उम्मित और नई शुर्वात का प्रतीक माना है। आईए जानते हैं हरी सेनी, देव सेनी, एकार दसी के दिन कौन से ग्यारा सुब कार हैं जो हमें करने चाहिए। पहला कार है। इस दिन प्राटा कार इस नान के पश्चाथ भगवान विष्णों की सूने, चानी, पीतर या तामडी की मूर्टी को पीतांबर से सजा कर, सफेड वस्त से सजे, तकी तथा विष्टर वाले एक ठोटे से पलंपर सहयन कराएं। इसके साथी कुछ खास मनोकामनाओं की बोब्ती के लिए इन महिनों में कुछ चीजों के त्यार का उरतले। और दूसरा, देव सेनी एका दसी पर दखिना वर्टी संकी, मैं गंगा जल भरकर उत्से भगवान विष्णों का अभिशेद करे। और तीसरा सुबकाद है। देव सेनी एका दसी पर भगवान विष्णों को खीर और पीले फल या पीले रंकी मिठाई का भोग लगाएं। और चौथा सुबकाद है। अगर आप धन लाब चाते हैं तो इस दिन भगवान विष्णों जी के साथ माता लक्षमी की भी बोजा करें। यह था चौथा सुबकाद और पांचवा सुबकाद है। एका दसी के साम को तुलसी के सामने गाय के सुद्ध भी का दीपर लगाएं। और तुलसी के पौधि को प्रणाम करें। और चौथा सुबकाद है। देवसेनी एका दसी पर गाय के कच्चे दूड में केसर मिलाकर भगवान विष्णों का अभिशेक करें। और देवसेनी एका दसी का सात्वा सुबकाद है। पीपर में भगवान विष्णों का वास्त माना जाता है। इसलिए एका दसी पर पीपर के पेंट पर जल चड़ा है। 8. शुभकार है अन्न का दान करना विश्मु भगवान जी के मंदित में जाकर अन्न का दान करें अन्न में चावलादि का दान कर सकते हैं और दान करने के बाद इसे गरीबों में बाद दें और नवा सुबकार है देव सेनी एका रशी के दिन मधूर सर के लिए गोड लंबी आयू के लिए सर्चो का तेल सर्चो बाधा से मुक्ती पाने के लिए सर्चो तेल और मीठा तेल तथा संतान प्राप्टी के लिए दूद का दान करें और पाप से मुक्ती के लिए इस दिन उप्वास करें और देव सेनी एका रशी के दिन का दस्वा सुबकार है इस दिन सुबा सुबा धर की साफ सफाई के पश्चात मुक्ती द्वार पर हल्री का जल या गंगा जल का छिड़काव करें और ओम नमो नारायराय या ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमा का 108 बार या एक तुलसी के माला जाब करें घर में धन धान तथा लच्चमी के प्राप्ठी के लिए भगवान विश्णू जी के साथ माता लच्चमी का केशर मिले जल से अभिशेक करें और ग्यारवा सुबकार है एका दसी के सामने तुलसी जी के सामने गाय के सुद्ध घी का बेपक जलाएं और उम नमो भगवते वासु देवाई नमा का जाब करते हुए तुलसी की ज्यारा परिक्रमा करें इससे घर के सभी संकट और आने वाली परिशानिया टल जाती हैं तो ये वो ज्यारा सुबकार है जो एका दसी के लिए हमें करने चाहिए आप जानते हैं एका दसी के लिए वो कौन से ज्यारा काम है जो हमें कताई नहीं करने है इसके लिए पहला कार है इस दिन जुमा नहीं खेलना है जुमा खेलना एक सामाजिक गुराई है जो वेकि जुमा खेलता है उसका परिवारवा कुटूब भी नस्थ हो जाता है जिस इस्थान पर जुमा खेला जाता है वहाँ अधर्म का राज होता है ऐसे इस्थान पर अनेक गुराईया उत्पन होत जुवा खेलना, वास्तों में बहुती यलत कार ही, किसीको भी, कभी भी जुवा नहीं खेलना चाहीए, और जो दूसरा कार है, वहे रात में सोना नहीं है, एका नसी की रात को सोना नहीं चाहीह, पूरी रात जाकर flourNO की भक्ति करनी चाहिए। भगवान विश्म के रत्मा या तस्वीर के निकट बैट कर भजन करती हुए ही जागरण करना चाहिए इससे भगवान विश्म के क्रपा रात्प होती है और तीसरा काम जो हमें नहीं करना है वो है इस दों पान नहीं खाना है एका रशी के दिन पान खाना भी वर्जित माना पान खाने से मन में रजयोगो की प्रवति बढ़ती है इसी लिए एका दसी के दिन पान न खाकर व्यक्त को साथविक आचार विचार रखर प्रविभक्ति में मन लगाना चाहिए और देशनी एका दसी के दिन जो चौथा कार नहीं करना है वह है दातुन करना एका दसी पर द सेट में सास्थ सम्मत कारण नहीं मिलते हैं लेकिन मन्यन और दातुन करनी नहीं है और पाच्वा कार जो हमें नहीं करना है वह है पर निन्दा यानि कि दूसरों की बुराई नहीं करनी है पर निन्दा यानि दूसरों की बुराई करना ऐसा करने से मन में दूसरों के प्रत कट भाव आ सकते हैं इसलिए एका दसी के दिन दूसरों की बुराई ना करते हुए भगवान विश्बू का ही ध्यान करना चाहिए और छठा कार जो इस दिन नहीं करना है वो है चुबली करना इस दिन किसी की भी चुबली नहीं करने चाहिए चुबली करने से मान सम्मान में क कमी आ सकती है। कई बार अपमान का सामना भी करना पड़ सकता है। इसलिए सिर्फ एकादसी ही नहीं। अन्य दिनों में भी किसी की जुबली नहीं करना चाहिए। और सात्वाकार हमें बिल्कुर नहीं करना है। वह है चोरी करना। चोरी करना पाप करने माना गया है। चोरी करने वाला व्यक्ति परिवारवा समाज में घड़ा की नदुन से देखा जाता है। इसलिए सिर्फ एकादसी ही नहीं। अन्य दिनों में भी चोरी जैसा पाप करना चाहिए। और आत्वाकार नहीं करना है। वह किसी भी प्रकार क हिंसा नहीं करनी है, एका दसी के दिन हिंसा करने की मना ही है, हिंसा की मन सरी से ही नहीं, मन से भी ठोटी है, इससे मन में विकार आता है, इसलिए शरीर या मन किसी भी प्रकार की हिंसा इस दिन नहीं करना चाहिए, और इसके साथ ही जो नवाकार हमें नहीं करना है, वो है इस् क्योंकि इससे भी मन में विकार कुद्पन होता है और ध्यान भगवान की भक्ति में नहीं लगता है पता एका दसी पर इस्त्री संग नहीं करना चाहिए और जो दस्वाकार नहीं करना है वो है हमें कुरूर्थ नहीं करना है एका दसी पर कुरूर्थ भी नहीं करना चाहिए इससे मांसिक हिंसा होती है, आगर किसी से कोई गल्ती हो भी जाए, तो उसे माफ कर देना चाहिए और मन सांत रखना चाहिए, और ग्यारवा कारिक हमें नहीं करना है, वो है हमें जूट नहीं बोलना है, जूट बोलना व्यक्तियत बुराई है, जो लोग जूट बोलते हैं, समात्वा परिवार में उचित मान सम्मान नहीं मिलता है इसलिए सिर्फ एका दसी पर ही नहीं आन्ने दिनों में भी जो नहीं बोलना चाहिए तो ये हो जारा कार है जो एका दसी के जिन हमें कताई नहीं करने चाहिए साथ में आपने जाने जारा सुपकार जो हमें एका दसी पर करने चाहिए जिसे भगवान विश्वुमा लच्वी की क्रपा मिलती है तो वह 11 सुबकार इभड़ो करें और यह 11 कार कताई ना करें आप और आप पूरे परवार पर शिरीहरी लच्वी नराहिंजी का असेबार सदर बना रहें इसी के साथ इस पोस्ट को समाप करने की आ आप से आग्या चाहते हैं आपके सीग मिलेंगे किसी नई पोस्ट के साथ तब तक के लिए आप अभी को देशेरी एकार तसीव रहत की घार देख सुबकामनाओं के साथ मेरी प्यार पढ़ी रादे रादे आपसे अपने एक समस्या शेयर कर रहे हैं हम वीवन सोसी सहीर ग हमारे साथ बनाए रखे उमेद प्रति हुँ हमारी स्वास्ति समस्या को समझते हुई आप सभी साथ हमारा सहीर जरूर करेंगे इसके लिए आप सभी साथियों का हम देख से बहुत-बहुत धन्यवाद रादे रहे हैं